सु गैस आज कि इस बीडियो का टॉप एक है बेस्ट पावफुल ओल राउंडर स्मार्फोन जिनको आप कंसिडर कर सकते हो 12,000 के अंदर और गाइस आपको भी पता अगी के टाइम पे काफी अच्छे अच्छे स्मार्फोन लाँच हो चुके हैं लेकिन उसके अंदर कंफीज चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गैस यहां पर आपको चौति नमर वाला स्मार्फोन है जो की वीवो की तरफ से आता है वीवो T3 light 5G स्मार्फोन है और यह स्मार्फोन हाल फिलाल के अंदर लॉंच हो है यानि कम बजट के अंदर आपको एक ट्रस्टेवल 5G स्मार् स्मार्टफोन है तो काफी एक लाइट वेट सा स्मार्टफोन आप इसको बहुल सकते हो बगी का अच्छी बात ही है कि यहाँ आपको IP64 देखने को मिल जाती है तो थोड़े बहुत पानी से कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी बगी का यहाँ आपको 6.5 एंचास की HD पिलर डिस् प्ले नहीं है और इसके साथ कैमरा क्वालिटी मेरे को काफी अच्छी लगी क्योंकि बैक में आपको डॉल कैमरे का सेट अप है जिसमें से मैं कैमरा 50 MP का है जो की OIS के साथ मलता है और इसके फ्रंट में 8 MP की सेलफी है यानि इसके बैक कैमरे से आपको 1080 में वीडियो रिका जाता है यानि यहां पर आपको साड़े चाल लाग के आसपा संतुतू स्कोर मिल जाता है बीजिया में में आप 40 APS की गेमिंग कर सकते हो और हीटिंग इसके अंदर देखने को नहीं मिलेंगे बागी का यहां यहां पर आपको हाइब्रेट स्लोट मिलता है और गाइस पांच MS की पेंट रही है यानि 15 वाट की फास शर्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है तो यहां पर सेक्योर्टी के लिए आपको मिलता है इस इंडिस्पली फिंगर पेंट है फिस अनलो का सपोर्ट मिल जाता है इस बजट के अंदर आपको कोई भी ब्राइंड इंडिस्पली फिंग इसको consider कर सकते हो तो guys अब वीडियो में थोड़ा सा आगे पर तोड़ा बात करते हैं वीडियो के थर्ड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में जो है कि IQZ9X 5G स्मार्टफोन है और guys आपको भी बता है IQZ9 परफॉर्मेंस एंट्री स्मार्टफोन पर फोकस करता है यानि अगर आपको एक गेमिंग वाला स्मार्टफोन चीए तो मेरे खल से आप इसको consider कर सकते हो तो इसके मैं फीचर्स के बारे में बात करते हैं देखो guys ये स्मार्टफोन एंडॉड 14 पर अंड करता है और आउट्वर के लिए आपको मिल जाती है 1000 नीट्स की peak brightness है तो अबरूल देखा जाए तो भाई डिस्पले की जो quality है ना वो gaming के साफ़ से काफ़ी ज़्यादा better देखनी को मिलती है एंड इसी के साथ back में दो camera है जिसमें से man camera 50 megapixel का है and 8 megapixel की selfie है 4K में video record कर सकते हो जो कि एक अच्छी बात है बात करें camera quality की तो guys बागे में camera quality काफी अच्छी है काफी अच्छी तरीके से camera को optimize करा है वो या daylight हो या फिर indoor हो या outdoor हो बगी का यहाँ पर आपको मिलता वाई Qualcomm का snapdragon 6 Gen 1 यानि इस chipset पर आने वाला यह side पहला smartphone है और performance center की smartphone आप इसको बोल सकते हो अभी यहाँ पर आपको 60 fps unlock नहीं है 40 fps की gaming कर सकते हो बगी का hybrid sim slot मिल जाता है और guys 6000 mh की battery है यानि 44 watt की fast charging का support मिल जाता है जो की battery काफी लंबी चलने वाली है और charging में ज़्यादा भी time नहीं लगीगा and security के लिए आपको side mount finger printer face unlock का support मिल जाता है तो अब फाइली pricing के बारे में बात करता है यानि guys 4G from 128GB का storage है जिसकी price आपको मिल जाती है 13000 रोपे के budget के अंदर और 1000 रोपे के SBA के credit card पर discount चल रहा है 12000 रोपे के अंदर आप इसको consider कर सकते हो अगर आपको एक gaming वाला smartphone चाहिए तो और आपको एक गेमिंग वाला smartphone चाहिए तो और आपको इस जो मैंने smartphone rank करें न उससे साफसे comment भी कर सकते हो कि आपके साफसे कैसे rank करना चाहिए था तो guys आपको आपको जो second number वाला smartphone है जो है कि Samsung Galaxy F15 5G smartphone है और आपको भी पता है Samsung अपनी display और camera quality के लिए जाना जाता है तो इस budget से इस smartphone को add करा है यानि यहाँ पर आपको मिल जाती है Super AMOLED display जो कि एक plus point लगा मिरोको यानि कि इससके man features के बारें बात करें तो यह smartphone Android 14 पर रन करता है 9.3 mm की थिखने से 270 gram का smartphone है तो अगर आप इसको हाथ में पकड़ते हो तो भारी सा smartphone आपको लगेगा और बड़ा smartphone है बगी का display की जो quality है वो यहाँ पर better मिलती है यानि 6.4 एंचर्स की super AMOLED display है 90S का smooth display है water drop notch के साथ मिलती है तो overall देखा जाए तो display की quality यहाँ पर आपको better मिलती है colors वगेरा अच्छे देखने को मिलते है 90C के साथ आपको back में 3 camera है जिस में से man camera 50 megapixel का है 13 megapixel की selfie है यानि इस back camera से आपको 1080 में video record कर सकते हो 30 APS पर camera quality मुझे daylight condition के अंदर काफी अच्छी लगी पंची colors देखने को मिल जाते है और photo के अंदर आपको detail देखने को मिलती है बगी का यहाँ पर आपको media ticket damage T6100 वाले चिपसेट मिल जाता है stable chipset बोल सकते हो gaming वगेरा आप इसके अंदर कर पाऊगे lag issue देखने को नहीं मिलेगा बगी का hybrid sim slot मिलता है और guys 6000 MS की battery है 25 watt की fast charging का support मिल जाता है तो battery backup भी यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है तो battery backup भी यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाता है and security के लिए आपको set mount finger printer face on low का support मिल जाता है तो finally pricing के बारे बात करते है तो guys यहाँ पर आपको मिल जाती है 4G from 128GV का storage है जिसकी price 12,000 रुपे के अंदर आप इसको consider कर सकते हो अगर आपको एक Samsung स्मार्टफोन चाहिए तो आप इसको consider कर सकते हो तो guys इस video में थोड़ा सा आगे बर तोरह बात करते है number 1 वाले स्मार्टफोन के बारे में जो है कि Realme Narjo 70X 5G स्मार्टफोन है और ये स्मार्टफोन भी हल फलाल के अंदर ही launch वा है और guys आप कोई बता है Realme के स्मार्टफोन काफी लंबे समय तक भी चलते हैं तो उससे साबसे उनकी जो build quality है वो अभी के time से काफी ज़्यादा better देखने को मेल चाहती है और खास थोर पर इसकी जो design है वो एकदम unique tap की और काफी प्यारी design देखने को मिल चाहती है डिस्पली के बारे में बात करें तो 6.7 इंचर्स की full HD player display है 120 Hz का small display है पंचल कट आउट के साथ मिलती है और outdoor के लिए आपको मिल जाती है 950 needs की peak brightness है display की देखो quality में जे काफी ज़्यादा better लगी और यहाँ पपको जो chin और bezel से ना वो बहुती कम देखने को मिलते है इसके लबा back में दोल camera का setup है जिसमें से मैं camera 50 megapixel का 8 megapixel की selfie यानि back camera से आप 1080 में video record कर सकते हो देखो camera quality यहाँ पर आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है पंची colors देखने को मिल जाते हैं लेकिन photo के अंदर थोड़ी सी detail कम देखने को मिलती है media tech का dimensity 300 plus वाला चिपसेट मिल जाता है यानि multi tasking normally इसके लिए smartphone अच्छा रहेगा और 40 APS की gaming आप इसके अंदर कर सकते हो इसली के साथ आपको भाई triple card slot मिल जाता है और 5000 MS की battery 45 watt की fast charging का support मिल जाता है तो overall देखा जाए तो performance and fast charging काफी अच्छी देखने को मिल जाती है and security के लिए side mount finger printer fusion lockout support मिल जाता है तो अब finally pricing के बारे ही बात करते है यहाँ आपको 1500 रुपे का coupon भी देखने को मिल जाता है जिसको आप apply कर सकते हो तो अगर आपको एक अच्छी design वाला smartphone चाहिए तो आप इसको consider कर सकते हो तो ऐसी यह थे आपके best smartphone जिनको आप consider कर सकते हो 12 रुपे के budget के अंदर अगर आपको कोई भी गन्फी जाने तो आप comment कर सकते हो मैं इसको reply जरू करूँगा तो चली वीडियो को ही पर end करते हैं आप से मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर